Hello, good morning class tenth. हम लोग कर रहे थे संधि बच्चों, तो हमने संधि की परिभाषा आपको दे दी है, कुछ एग्जाम्पल भी आपको दिए हैं। अब मैंने आपको बताया था संधि कितने प्रकार की होती है, तीन प्रकार की होती है। एक होती है स्वर, एक होती है व्यंजन, एक होती है विसर्ग। स्वर संधि के हमने कुछ भेद लिख लिए थे बच्चों। यहाँ आज इसी स्वर संधि के कुछ भेद और हम लोग व्यंजन संधि देंगे आपको। तो बच्चों स्वर संधि में कुछ शब्द और, ठीक है, रेखा प्लस अंक, रेखांक, सॉरी रेखांश, शिक्षा प्लस आर्थी, शिक्षार्थी, दया प्लस आनंद, दयानंद, विद्या प्लस आलय, विद्यालय, ठीक है, विद्यालय। अति प्लस ईव, अतीव, कवि प्लस इंद्र, कविंद्र, रवि प्लस इंद्र, रविंद्र, देव प्लस इंद्र, देवेंद्र, राम प्लस ईश्वर, रामेश्वर, नर प्लस ईश, नरेश, परम प्लस ईश्वर, परमेश्वर। अब है बच्चों आपका व्यंजन संधि। व्यंजन संधि देखिए, जब व्यंजन का व्यंजन अथवा स्वर से मेल होने पर जो विकार अथवा परिवर्तन होता है तब उसे व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे जगत प्लस नाथ, जगन्नाथ। देखो बच्चों, जब व्यंजन का व्यंजन से, क से ह तलक व्यंजन है, जब व्यंजन शब्द का व्यंजन से ही मेल हो या फिर कभी व्यंजन का स्वर के साथ मेल हो जाए और उससे जो नया शब्द बन जाए उसे हम लोग व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे उन्होंने हमें एक एग्जाम्पल दिया, ज, ज व्यंजन है, न भी व्यंजन है, लेकिन इसके के साथ आ का डंडा जुड़ गया तो ये स्वर बन गया, ठीक है ना। तो जगन, जगत प्लस नाथ जगन्नाथ बन गया, ठीक है।
देखो बच्चों, व्यंजन संधि के नियम क्या होते हैं? किसी भी वर्ग का पहला वर्ण क, च, द, त और प, इसके नीचे हलंत लगा, लगाया गया है, इसलिए ये आधा है, इस पे आ का साउंड नहीं है साथ में, क, च, आधा आधा सब, ठीक है। का संयोग किसी स्वर अथवा य, र, ल, व में से किसी वर्ण से होने पर वर्ण का पहला वर्ण अपने ही वर्ण का तीसरा वर्ण ग, ज, ड, द, ब में बदल जाता है। जैसे क को ग। जब व्यंजन से व्यंजन मिले या व्यंजन से स्वर मिले, स्वर मिलेगा तो अक्षर पूरा हो जाएगा, ठीक है, नहीं मिलेगा तो आधा रहेगा। जब ये मेल हो जाता है तो इसे हम व्यंजन संधि कहते हैं। जैसे दिक प्लस अंबर, दिगंबर। देखिए इसमें क आधा है, दिक है, दिक प्लस अंबर, दिगंबर। दिक प्लस दर्शन, दिग्दर्शन। दिक प्लस अंत, दिगंत। दिक प्लस गज, दिग्गज। अब यहाँ पे उ वाला दिया है, उत प्लस घाटन, उद्घाटन, यहाँ पे स्वर से बना है। उद्घाटन। उत प्लस गम, उद्गम। जगत प्लस ईश, जगदीश। जगत प्लस अम्बा, जगदम्बा। तत् प्लस अनुसार, ततुना तत् अनुसार। सेकंड, ठीक है। उसके बाद शत प्लस वाणी, शतवाणी। तत् प्लस भव, तद्भव। भगवत प्लस भजन, भगवत भजन। ये सब व्यंजन संधि के शब्द हैं। चित प्लस मैं, चितमय। जो इसमें इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है वही मैं आप लोगों को दे रही हूँ। तत् प्लस मैं, तन्मय। तो इसका दो दूसरे भाग तक हमने कर लिया, तीसरे भाग से भी हम कुछ आपको शब्द कल देंगे बच्चों। तब तक आप लोग इसी को अपनी कॉपी पे लिखेंगे। तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज़।